पर शायद आप इससे होने वाले फायदों से बाकिफ ना हो तो चलिए जानते हैं इसके कुछ गुड़ों के बारे में इसे क्लैरिफाइड बटर के नाम से भी जाना जाता है देजीगी saturated fat का एक अच्छा source है और इसे cooking purpose के लिए भी best माना गया है क्योंकि गर्मोंने पर ये toxic nature शो नहीं करता एक average person की diet में 15-20 gram देजीगी sufficient होता है जो आपके bones, hairs, nails, skin और fertility को अच्छा रखने में help करता है ये lactose और casein free होता है तो जो लोग casein और lactose allergic होते हैं वो भी इसे consume कर सकते हैं ये body में bad cholesterol को कम करके good cholesterol को बढ़ाता है, digestion अच्छा रखने में help करता है, body में glucose level को भी control करता है और कई cases में body के hormone level को भी एक अच्छे sufficient level तक maintain रखता है इसी के चलते हमें इसके कुछ myths भी सुनने को मिलते हैं जैसे देशी के खाने से हम मोटे हो जाते हैं, obesity का सिकार हो सकते हैं, देशी के खाने से cholesterol level बढ़ जाता है और heart attack का खत्रा बन सकता है, वगेरा वगेरा दोस्तो हम सभी जानते हैं कि किसी भी चुछ को हम जादा मातरम consume करते हैं तो वो हमें नुकसान ही करती है और अगर आप 15-20 ग्राम देशी की डेली अपनी diet में include करते हैं, तो आप अपनी health में काफी अच्छे regards देखेंगी वेल, क्या आप अपनी diet में देशी की consume करते हैं, हमें comment box में जरूर बताएं वीडियो चलागा हो तो like करें और channel को subscribe करें, thanks for watching